तो नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? फाइनली एग्जाम अपडेट की एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है। फाइनली काफ़ी ज़्यादा और बच्चों का ये डाउट था और लगातार कमेंट्स आ रहे थे कि प्री बोर्ड परीक्षा जो है अर्धवार्षिक परीक्षा या प्री बोर्ड परीक्षा जिन स्टूडेंटों ने नहीं दी है, क्या वो पास होंगे या नहीं, या फिर जिन बच्चों ने प्री बोर्ड या अर्धवार्षिक परीक्षा में बैठे थे इस साल, वो दसवीं के छात्राओं जिन लोगों ने एग्ज़ाम तो दिए थे लेकिन कुछ लोग फेल हो गए थे दसवीं के जो है इस साल के प्री बोर्ड और अर्धवार्षिक में, उनका क्या होने वाला है, उनको सरकार पास करेगी या नहीं इस जनरल प्रमोशन में, या फिर वो स्टूडेंट जिन्होंने एग्ज़ाम हॉल में बैठे तो थे लेकिन एग्ज़ाम भी नहीं दिए, ऐसी परिस्थिति में क्या होगा। तो फाइनली प्री बोर्ड अर्धवार्षिक परीक्षा में फेल छात्र तैंतीस फीसदी अंकों से पास होंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ये बिल्कुल आप मत समझिएगा कि हंड्रेड प्रतिशत छात्रों को जो है पास कर कर रही है जो कि एमपी की गवर्नमेंट, ऐसा नहीं है दोस्तों। कुछ स्टूडेंटों को फेल भी किया जा रहा है और उसके क्या क्या भाई खामियाँ हैं, यानी क्या गलतियाँ उन स्टूडेंटों ने की हैं दसवीं के छात्र छात्राओं ने इस साल में जिन्हें फेल किया जा रहा है। टोटल आज की वीडियो में फुल्ली एक्सपीरियंस फुल आपको हो जाएगा और रिजल्ट आने से पहले पहले टोटल आपको जानकारी हो जाएगी। उसके लिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखना है, अच्छे से समझना है, वीडियो बीच में स्पीक स्किप नहीं करना है। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि एग्जाम अपडेट से जुड़ी लगातार वीडियोस डेली टू डेली आप देखें तो सब्सक्राइब to our YouTube channel Success study and press the bell icon. चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। फाइनली यहाँ पे माध्यमिक शिक्षा मंडल ने कोरोना संक्रमण को देखते हुए हाई स्कूल की परीक्षा कराने का निर्णय लिया है, यानी नहीं कराने का निर्णय लिया है। छात्र छात्राओं का रिजल्ट प्री बोर्ड अर्धवार्षिक यूनिट टेस्ट और आंतरिक मूल्यांकन से प्राप्त किया जाएगा। जैसा कि आप सबको पता ही होगा, एक प्री बोर्ड, एक अर्धवार्षिक, साथ साथ यूनिट टेस्ट और आंतरिक मूल्यांकन, चार बातों के तर्ज पे यहाँ पे जो है आपका रिजल्ट तैयार किया जाएगा, इसी के आधार पर तैयार किया जाएगा। ऐसे छात्र जो प्री बोर्ड और अर्धवार्षिक परीक्षा में फेल हो जाएंगे तो तैंतीस फीसदी अंक देकर भी पास किया जाएगा। बात की जा रही है उन स्टूडेंट्स की जिन्होंने, यहाँ पे आप लोग ध्यान देने वाली बात है भाई। देखिए दोस्तों यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जो आपके वो स्टूडेंट जो परीक्षा हॉल में बैठे थे, एग्ज़ाम दिया था लेकिन अर्धवार्षिक या प्री बोर्ड किसी एक परीक्षा में जो है वो लोग फेल हो गए हैं, यानी सही तरीके से एग्ज़ाम ना देने की वजह से या किसी कारणवश वो लोग फेल हो गए हैं, लेकिन वो एग्ज़ाम हॉल में बैठे तो थे। तो जो प्रेजेंट थे प्री बोर्ड या अर्धवार्षिक में लेकिन फेल हो गए हैं, उन स्टूडेंटों की बात यहाँ पे की गई है। यहाँ पे तैंतीस फीसदी अंक देकर यानी तैंतीस नंबर देकर उन्हें पास कर दिया जाएगा, बिल्कुल वो फेल नहीं होने वाले। अब बात आती है कि फेल कौन से छात्र होंगे, तो देखिए, लेकिन इनकी गणना स्कूल के रिजल्ट में नहीं होगी। यहाँ पे मसलन स्कूल की दसवीं के सौ छात्र हैं और साठ छात्रों को पूर्व की परीक्षा के आधार पर अच्छे अंक मिलेंगे, लेकिन चालीस फीसदी छात्र तैंतीस अंक देकर पास किए जाएंगे। तो स्कूल का रिजल्ट साठ प्रतिशत छात्रों के हिसाब से होगा। प्री बोर्ड यूनिट टेस्ट अर्धवार्षिक परीक्षा में अनुपस्थित छात्र छात्राओं, ये देखिए यहाँ पे बात कर दी है इन्होंने।
देखिए प्री बोर्ड और अर्धवार्षिक यूनिट टेस्ट में अनुपस्थित छात्र छात्रा, अब इनका क्या होने वाला है आपको बताऊं, रहने वाले छात्रों को फेल माना जाएगा। जी हाँ दोस्तों, वो स्टूडेंट जिन्होंने प्री बोर्ड या अर्धवार्षिक परीक्षा को नॉर्मल मान के बिल्कुल बैठे ही नहीं है, हॉल में प्रेजेंट ही नहीं है, उन स्टूडेंटों को यहाँ पे फेल किया जाएगा। ना उन्हें कोई तैंतीस फीसदी अंक मिलेंगे ना कुछ। हालांकि अधिकतर स्टूडेंट ऐसा नहीं करते हैं, पर कुछ होते हैं इक्के दुक्के गिने चुने जिन्होंने ये बदमाशी की है, तो उनको उनको भाई टेंथ क्लास में या तो सप्ली आएगी या फिर वो टोटली फेल हो जाएंगे। और तीन साल की तर्ज के आधार पर दसवीं का रिजल्ट तैयार होने वाला है। फाइनली आप सबको पता ही होगा, यहाँ पे मंडल ने कहा है कि हाई स्कूल के पिछले तीन साल का रिजल्ट के आधार पर भी स्कूल रिजल्ट तैयार करेगा। ऐसे में तीन साल की मेहनत भी बच्चों की देखी जाएगी और स्कूल रिजल्ट चालीस से पैंतालीस फीसदी रहेगा। तो इस साल में रिजल्ट दो फीसदी की बढ़ोतरी संभवता मंडल द्वारा की गई है। और ऐसे में दोस्तों वो स्टूडेंट जिन्होंने अर्धवार्षिक या प्री बोर्ड नहीं दिए हैं वो यहाँ पे फेल होने वाले हैं। फाइनली वो स्टूडेंट जिन्होंने दी है लेकिन फिर भी वो या फिर फेल हो गए थे तो उनके साथ कोई भी घटना घटित नहीं होने वाली है। तो फाइनली एग्जाम अपडेट की कैसी लगी ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं और लगातार वीडियोस के अपडेट पाने के लिए subscribe to our YouTube channel and press the bell icon.